बात गलत बोलूं तो कमेंट में थप्पड़ मार देना रशीद के। दोस्तों, ये क्रिकेट की हार का सिलसिला ऐसा ही है, क्रिकेट की हार का दुख ऐसा ही है जैसे किसी एग्जाम में फेल हो जाना। 2023 में जब इंडिया हार रही थी तो मुझे ऐसा लग रहा था जैसे कि अपने घर से कुछ जा रहा हो। बिल्कुल ऐसा लग रहा था जैसे कि हम लॉटरी जीतने वाले थे और मैं ही लॉटरी हार गया, मेरे घर से कोई हार गया। दोस्तों, पता नहीं कैसी फीलिंग थी वो जिसको मैं अपने शब्दों में बयां नहीं कर सकता, लेकिन कोशिश ज़रूर करूंगा कि ऐसा पता नहीं क्यों मेरे अंदर फीलिंग आई कि जैसे कुछ खो रहा हूं मैं। मुझे आज भी याद है दोस्तों, WorldCup 2023 में मैं बहुत छोटा था, लेकिन दोस्तों उतना छोटे होने के बावजूद भी मेरे को अपनी कोई भी बात याद नहीं है। मुझे ये बात याद नहीं है कि मैं स्कूल में कैसा था, कैसा खेलता था, कैसे जाता था, कैसे पढ़ता था, लेकिन मुझे ये ज़रूर याद है कि WorldCup 2003 में भारत की जब हार हुई तो मुझे कितना दुख हुआ और आने वाले सालों तक मैं दुख में ही रहा। WorldCup 2023 की जो टीस थी ना मेरे मन में, बस मेरे अंदर थी बदला लेने की भावना, जैसे कि मैं ही ऑस्ट्रेलिया के साथ चले जाऊं, उस मैच में मैं ही खेल जाऊं और छक्के पे छक्के मारकर इंडिया को जिता दूं। लेकिन दोस्तों अफसोस ऐसा हो ना सका, बस हम टीवी पे ही मैच देखते रह गए। लेकिन जब 2023 आया तो इतना अच्छा लगा लगा कि दोस्तों 2003 का बदला हम लेंगे 2023 में। लेकिन दोस्तों जितना बुरा उस मैच में लगा था उतना ही बुरा इस मैच में भी लगा। 2023 में भी सेम वही सिचुएशन हो गई। हम दोस्तों डर डर के इतना डर गए, इतना कंजर्वेटिव खेलने लगे कि दोस्तों सामने वाले को हमने पूरा मौका दे दिया। मेरे को सबसे ज़्यादा दुख तो मैच हारने का है, उससे ज़्यादा दुख मुझे इसका है कि भाई साहब अपना ही धरती, अपना ही अहमदाबाद, अपना ही स्टेडियम और हमारे खिलाड़ी, हमारा मैनेजमेंट उसी को पढ़ नहीं पाया। रोहित शर्मा टॉस हारने के बाद भी यही बोलते हैं कि पहले मुझे बैटिंग ही करनी थी। इसका मतलब ये साफ साफ फेलियर है अपने ही घर को पढ़ने का। ऐसा लग रहा है मानो हमारे ही घर में कोई दूसरा आया, उसने हमारे घर की सारी चीज़ें समझ ली कि हमारे घर में कौन सी चीज़ कहाँ रखी है और हमें अपने घर का ही पता नहीं है। WorldCup 2007 में तो दोस्तों हम पहले ही बाहर हो गए थे, लेकिन दोस्तों 1983 में जो हमें जीत मिली उसने दोस्तों क्रिकेट का अंदर खुमार हमारे अंदर भर दिया और 2011 में जो हम जीते उसने सारे दुखों को हमें पार कर दिया। लेकिन दोस्तों हमें क्या पता था कि यही दो जीत आने वाले सालों तक याद रखी जाएगी, क्योंकि इसके बाद कोई जीत ही नहीं होगी, इसके बाद हम कोई WorldCup जीतेंगे ही नहीं। 1983 और 2011 दोस्तों यही वो WorldCup है जो भारतीय क्रिकेट के लिए किसी सुनहरे सपने से कम नहीं है। और दोस्तों यही सपना हमें बार बार देखना पड़ता है, लगातार देखना पड़ता है। क्यों? क्योंकि दोस्तों इसके अलावा कोई सपना ही नहीं है, इसके अलावा किसी ने कुछ किया ही नहीं है, इसके अलावा कोई ट्रॉफी हमारे हाथ में नहीं है WorldCup की। लेकिन दोस्तों 2007 में हम जीते थे, लेकिन 2011 के बाद हार का ऐसा सिलसिला शुरू हुआ जो अभी तक ख़त्म नहीं हुआ। पहले 2015 में वो ऐसी हार जिसमें लग रहा था कि हमारी टीम जीत सकती है, लेकिन फिर भी दोस्तों 2015 की वो हार भी ऑस्ट्रेलिया से ही चुभती है।
ऑस्ट्रेलिया ने 2023 में भी हमें थप्पड़ मारा था और 2015 में भी दोस्तों हमें बाहर निकाल दिया। उसका भी दुख बहुत गहरा था। लेकिन उससे ज़्यादा दुख तब हुआ जब 2019 में धोनी का रन आउट हुआ। दोस्तों 2007 हो गया 2015 हो गया 2019 में धोनी का रन आउट हो गया। और दोस्तों अगर आपको याद होगा 2014 में हम श्रीलंका को हराकर आराम से वर्ल्ड कप जीत सकते थे टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप। लेकिन दोस्तों उस मैच में जो युवराज सिंह ने पारी खेली थी वो बहुत ज़्यादा धीमी थी, इसी की वजह से हम वो वाला वर्ल्ड कप भी नहीं जीत पाए। दोस्तों 2003 हो गया, 7 हो गया, 15 हो गया, 14 हो गया और 19 धोनी का वो रन आउट जिसने सबसे ज़्यादा दुख दिया। उस मैच में भी दोस्तों पूरा भारत रोया था। अब दोस्तों उस मैच से भी ज़्यादा दुख हुआ 2023 में। किसी ने भी नहीं सोचा था कि चार साल बाद हमको इतना दुख मिलेगा कि वो दुख 2019 से भी दुगना हो जाएगा। लेकिन दोस्तों अगर मैं सारे दुखों की बात करूं तो पता नहीं क्यों 2000 का तीन का वर्ल्ड कप जो था ना, रिकी पॉन्टिंग वाला, वो मुझे सबसे ज़्यादा चुभता है, आज भी चुभता है। 2023 में मेरे को बहुत दुख हुआ। परसों जब हम मैच हारे इसका बहुत बड़ा दुख है। लेकिन दोस्तों दिमाग से वो रिकी पॉन्टिंग वाली टीम ना दिमाग से जाते ही नहीं है, जिसमें रिकी पॉन्टिंग थे, एडम गिलक्रिस्ट थे, मैकग्रा, ब्रैडली, शेन वॉर्न, इनको हराना दोस्तों सबसे बड़ा सपना था। क्योंकि दोस्तों इस वर्ल्ड कप में जो हार मिली है ना, उससे दोस्तों रोहित शर्मा और विराट कोहली, इनका ये वर्ल्ड कप बहुत सुनहरा हो सकता था। कौन जानता है दोस्तों कि हम रोहित शर्मा और विराट कोहली को आने वाले वर्ल्ड कप में देख पाएंगे भी कि नहीं। दोस्तों मैं ये नहीं कह रहा कि इनको खेलना चाहिए नहीं खेलना चाहिए, मैं इस बात में नहीं जाऊंगा। ये हीरो हैं और मैं चाहते हैं ज़िंदगी भर खेलते रहें। लेकिन दोस्तों आप भी जानते हैं और मैं भी जानता हूँ कि ये बहुत मुश्किल है। दोस्तों हमारी टीम ने बहुत मेहनत करी थी, हमारे कप्तान ने बहुत मेहनत करी थी और दोस्तों रोहित जैसा कप्तान मिलना अपने आप में एक बहुत बड़ी बात है। धोनी के बाद रोहित ने बहुत अच्छी कप्तानी करी। इसे दोस्तों अगर हम वर्ल्ड कप जीत जाते तो रोहित का नाम भी ऊपर हो जाता, हमारी इस टीम का नाम ऊपर हो जाता। लेकिन दोस्तों ये बोलते हैं ना, हर किसी को मुकम्मल जहाँ नहीं मिलता, कभी ज़मीन और कभी आसमान नहीं मिलता, हर किसी को सब कुछ नहीं मिल सकता। और दोस्तों अगर बात करें फैंस की, तो मेरे भाइयों फैंस का दिल तो बहुत ज़्यादा दुखा है। कोई दोस्तों टीवी के आगे रोता रहा तो कोई वहीं ऑडियंस में बैठ के रोता रहा। दोस्तों कई तो ऐसे लोग थे जो एक एक लाख रुपए खर्च करके, दो दो लाख रुपए खर्च के फ़ौरन से आके मैच देखने आए थे। और फिर भी दोस्तों जब इंडिया चौदह ओवर से लेकर छत्तीस ओवर तक बाउंड्री ही नहीं मार पाई तो उनका दिल वहीं पे टूट गया। क्योंकि दोस्तों जब कोई इतना पैसा खर्च करके आता है, पैसे की बात भी नहीं है, इतना इमोशंस के साथ सात समुंदर पार करके आता है, तो वो चाहता है कि कम से कम हम फाइट तो करें। लेकिन दोस्तों दुख तो इसी बात का है कि हमने फ़ाइट ही नहीं करी। अगर फाइट करी होती तो उन सब के चेहरे लटके नहीं, खुश होते। हम माना कि रिजल्ट मायने रखता है, लेकिन दोस्तों जब आप लड़ते हो ना तो सब आपके सामने खड़े हो जाते हैं, सब आपके साथ रहते हैं। वर्ल्ड कप जीतना ना जीतना अलग बात थी, लेकिन फाइट करना वो बड़ी बात थी। हम छः विकेट से ना हारते, अगर हम एक विकेट से हारते, दो विकेट से हारते और हमने तीन सौ बीस तीस रन मारे होते तो कोई मलाल नहीं होता दोस्तों, कोई दुख नहीं होता, क्योंकि गेम है, हार जीत चलती रहती है। हमको एक अच्छा मैच देखना था। जो करोड़ों लोग सात समुंदर पार से आए हैं, तो दोस्तों दिल में इमोशन लेके आए हैं, उनको उनके लिए कम से कम फाइट तो करनी चाहिए थी।
न जाने ये नॉकआउट का सिलसिला कब तक चलता रहेगा। भारत नॉकआउट में पता नहीं कब जीतेगा। बड़ी मुश्किल से न्यूजीलैंड को 2023 में हराया, लेकिन ऑस्ट्रेलिया ने फिर हरा दिया। लेकिन मेरे भाइयों, वो हार इतनी चुभंदे नहीं होती जिसमें आप पहले ही बाहर हो जाते हो। दोस्तों 2007 में इंडिया की बहुत बुरी हालत हो गई थी वर्ल्ड कप में। भारत टॉप एट में तक भी नहीं पहुंच पाया, मतलब सेमी, मतलब क्वार्टर फाइनल तक भी नहीं पहुंच पाया। बांग्लादेश से हार गया, श्रीलंका से हार गया। उस समय बहुत दुख हुआ, लेकिन दोस्तों 10 साल बाद, 15 साल बाद उसका कोई जिक्र भी नहीं करता है, क्योंकि दोस्तों हम पहुंचे ही नहीं, हम पहले ही बाहर हो गए। दोस्तों जब युवराज सिंह का वो मैच थे जिसमें उन्होंने बहुत धीमी पारी खेली थी टी ट्वेंटी की, उस मैच में भी बहुत दुख हुआ था, क्योंकि उस मैच में भी हम टी ट्वेंटी का वर्ल्ड कप जीत चुके होते। लेकिन युवराज सिंह महान खिलाड़ी ने हमको 2011 और 7 का वर्ल्ड कप जिताया था, इसलिए दोस्तों वो बात हमने वहीं दबा दी। लेकिन 2015 में जब हमने ऑस्ट्रेलिया ने हराया तो भी हमें बहुत दुख हुआ। दोस्तों इतने सारे साल गिना दूंगा मैं आपको जब भारत पे दुखों का समंदर आया। लेकिन दोस्तों as a audience, as a fan हमने कभी हार नहीं मानी, क्योंकि दोस्तों हम हैं ही बेशरम, हम कभी भी क्रिकेट को नहीं छोड़ सकते। हाँ, हारने के बाद हम ज़रूर बोलेंगे। दोस्तों जब अभी टी ट्वेंटी में इंग्लैंड ने हमको हराया था दोस्तों, उस समय भारत के बल्लेबाजों ने बहुत धीमी बैटिंग करी थी, केवल हार्दिक पांड्या ने ही अच्छी बैटिंग करी थी। उस समय भी दोस्तों कई ऐसे फैंस थे, कई मेरे ऐसे दोस्त थे जो बोल रहे थे हम क्रिकेट को कर चुके हैं अलविदा, हम आज के बाद क्रिकेट कभी नहीं देखेंगे। लेकिन दोस्तों कहना बहुत कठिन है और करना बहुत मुश्किल। अगले ही मैच में वो टिप्पणी देने लग जाते हैं कि इस खिलाड़ी को ऐसे खेलना चाहिए था, इस खिलाड़ी को ऐसे नहीं खेलना चाहिए था। वही लोग जो बोलते हैं कि हम आज के बाद कभी मैच नहीं देखेंगे। इसलिए दोस्तों क्रिकेट से हमारा रिश्ता ऐसा ही है जैसा लड़कियों का शॉपिंग से, वो दोस्तों उनको कभी नहीं छोड़ सकती, ऐसे हम भी क्रिकेट को कभी छोड़ नहीं सकते। बस जैसे ही मैच हारती है तो हम गाली ज़रूर देंगे अपने प्लेयर को, और दोस्तों खिलाड़ियों को गाली ज़रूर देंगे, क्रिकेट को गाली देंगे, लेकिन उसके बाद फिर मैच देखने बैठ जाएंगे और टीवी देखने बैठ जाएंगे, क्योंकि दोस्तों ये हमारा जरिया है एंटरटेनमेंट का। और दोस्तों ये एक ऐसी चीज़ है जिससे हमको सबसे ज़्यादा मतलब रहता है, चाहे अच्छा खेले चाहे बुरा खेले, जो हमारे इमोशन को ट्रिगर करता है। और क्रिकेट ही वही है जो हमारे पूरे भारत के देशवासियों को, चाहे बच्चा हो, बूढ़ा हो, छोटा हो, सबके इमोशंस को ट्रिगर करता है। भारत देश ही है इमोशंस का। भले ही दोस्तों हम क्रिकेट को ना छोड़ पाएँ, लेकिन दोस्तों कुछ लम्हे, कुछ हालात, कुछ ऐसी सिचुएशन होती है, कुछ ऐसे मैच होते हैं, कुछ ऐसे पल होते हैं जो दोस्तों हमको कभी नहीं भूलने देते। जैसे 1983 में जब दोस्तों कपिल देव ने उल्टा भागकर कैच पकड़ा होगा, तो दोस्तों वेस्ट इंडीज़ के लोग कभी उस कैच को नहीं भूल पाएंगे। और जो 1983 में भारत ने मैच जीता था, वेस्ट इंडीज़ के लोग, वेस्ट इंडीज़ के प्लेयर उस मैच को कभी ज़िंदगी में नहीं भूल सकते जब कपिल देव की टीम ने वो मैच जीता था। ऐसे ही दोस्तों जैसे वेस्ट इंडीज़ की टीम कभी नहीं भूल सकती, ऐसे भारत के लोग कभी नहीं भूल सकते जब ऑस्ट्रेलिया ने 2003 में हमको हराया था और तो ऑस्ट्रेलिया ने 2023 को हम तेईस में हमको हरा दिया। क्योंकि फाइनल की हार एक बहुत बड़ी बार हार होती है, जब टीम पूरी मेहनत करके एंड तक पहुंचती है और उसमें जब धोखा मिलता है, जब दोस्तों हार मिलती है तो बहुत दुख होता है।
अगर दोस्तों टीम लड़के हारे तो कोई दुख नहीं होता। जी हाँ दोस्तों, एज ए क्रिकेट फ़ैन मैं यही बोलता हूँ, अगर 2003 में भी इंडिया लड़ी होती और हारी होती तो एक दुख होता लेकिन कॉन्फिडेंस भी होता, एक दुख होता लेकिन मन में विश्वास भी होता, एक वो दुख होता लेकिन मन में डेफिनेशन भी होती स्पोर्ट्स की कि क्रिकेट में हार जीत चलती है। लेकिन दोस्तों दुख तो इस बात का ही है ना कि क्या फाइट नहीं हुई, और 2023 में भी फाइट नहीं हुई। अगर फाइट हुई होती तो हम में से कोई गम में नहीं होता, बस दुखी होता। हम में से कोई आक्रोश में नहीं होता, बस अपने दिल को अच्छे से समझाता कि मैच में ऐसा होता है, कभी कोई जीतता है कभी कोई हारता है। हर दिन हमारी टीम का नहीं हो सकता, हर दिन हमारे प्लेयर्स का नहीं हो सकता। लेकिन दोस्तों अफसोस ऐसा कुछ हुआ नहीं, फाइट ही नहीं हुई, एक तरफा मैच हो गया। और उससे भी ज़्यादा बुरा तब लगा जब हम अपने देश की मिट्टी को नहीं पहचान पाए। हमारे भारतीय मैनेजमेंट, इंडियन क्रिकेट मैनेजमेंट अपने देश की मिट्टी को नहीं पहचान पाए। इससे बढ़िया होता है तो मैच वानखेड़े में रख लेते, मोहाली में रख लेते, ऐसी पिच में रख लेते जहाँ रनों का पहाड़ खड़ा हो जाता, तो कम से कम हमारे बैट्समैन रन तो मारते। लेकिन दोस्तों क्या ज़रूरत थी ऐसी जगह पिच रखने की जहाँ तुम खुद ही कंफ्यूज हो और एक बाहर वाला दूसरे देश का प्लेयर आके पूरी पिच पड़ जाता है और इतना दिलेर फैसले लेता है जिसको सुनकर पहली झलक में तो हम लोग सब खुश हो जाते हैं कि आज पैट कमिंस ने कर दी है गलती, क्योंकि पहली फील्डिंग लेना वर्ल्ड कप के फाइनल में सबसे बड़ा मूर्खतापूर्ण डिसीजन माना जाता था, लेकिन अब नहीं, क्योंकि कंडीशन को रीड करके पैट कमिंस ने ऐसा किया, लेकिन हम बिल्कुल ही फेल हो गए। क्यों फेल हो गए दोस्तों मुझे नहीं पता, लेकिन ऐसा होना नहीं चाहिए था, क्योंकि बात थी हमारे घर की, अहमदाबाद की, गुजरात की, वहाँ ऐसा नहीं होना चाहिए था। दोस्तों कहीं ना कहीं क्या पता आपके मन में भी ऐसा आया होगा, मेरे मन में ये बहुत ज़्यादा आ रहा था, काश इंडिया एक मैच हार जाती। अगर एक मैच हार जाती तो उसको पता चल जाता है कि वो एक बैट्समैन कम खिला रही है, या फिर दोस्तों कुछ तो ऐसा करते जिससे कि ये कमी दूर हो जाती है। क्योंकि दोस्तों वर्ल्ड कप के फाइनल में klrahul और विराट कोहली इसी डर से शॉट नहीं मार रहे थे कि हमारे नीचे बल्लेबाजी करने वाला कोई नहीं है, केवल जडेजा और suryakumaryadav ही हैं। दोस्तों मुझे लगता है हार का मेन कारण था नेगेटिव सोच, दोस्तों ओवर कंजर्वेटिव खेलना, और दोस्तों डर ही हार का कारण बन गया। ये कहावत भारतीय क्रिकेट के लिए एकदम सही बैठती है। दोस्तों आप कमेंट में ज़रूर बताना कि आपको भारतीय क्रिकेट टीम से किसकी सबसे बड़ी गलती लगती है और मैच हारने की सबसे बड़ी वजह क्या थी जिसकी वजह से हम ट्रॉफी को नहीं उठा पाए और रोहित शर्मा को रोते रोते जाना पड़ा, इसकी वजह से विराट रोए, सिराज रोए और सारे खिलाड़ी रोए। इसमें चाहे आप टीम इंडिया की गलती मानो, चाहे कप्तान की गलती मानो, चाहे मैनेजमेंट की गलती मानो। दोस्तों जब तुमको पता है कि तुम्हारे चार एकदम मेन बॉलर है जो कि दोस्तों बैटिंग नहीं कर सकते, बैटिंग नहीं करते, तो तुम्हें क्यों नीचे वाले बल्लेबाजों को ऐसे बैटिंग करने नहीं सिखाया? नाम में उसको suryakumaryadav को क्यों ऐसा नहीं सिखाया कि तुम्हें बॉलर के साथ बैटिंग करनी है?
मतलब जब उनको पता होना चाहिए कि भाई हमारे पास बल्लेबाज नहीं है, जिसकी वजह से दोस्तों suryakumaryadav को इनके साथ बैटिंग करनी चाहिए, तो क्यों उनको नहीं सिखाया? हमने मैच में देखा कि suryakumaryadav पहली ही बॉल में बुमराह को स्ट्राइक दे रहे थे, सिराज को स्ट्राइक दे रहे थे, क्यों ऐसा कर रहे थे? दोस्तों हमने देखा कि महेंद्र सिंह धोनी कैसा खेलते थे आठवें, नौवें और दसवें बल्लेबाज के साथ। चार बॉल खुद खाते थे, चार बॉल खुद खाते भी थे और खेलते भी थे। एक दो बॉल में चौका मार देंगे, खुद खा लेंगे, तीन बॉल उसके बाद स्ट्राइक दे देंगे। और ये देख के इतना मज़ा लगता था ना, प्रेजेंस ऑफ माइंड लगता था कि वाकई में ऐसा खेलना चाहिए सातवें, आठवें, नौवें बल्लेबाज के साथ। दोस्तों ये suryakumaryadav को बताना चाहिए था, उनको सिखाना चाहिए कि ऐसी सिचुएशन आ सकती है, क्योंकि दोस्तों हमारे पास बल्लेबाज कम है, और जब बल्लेबाज कम है इसकी वजह से दोस्तों ये नहीं है कि तुम दबाव में आ जाओ। जैसे klrahul आ गए, क्योंकि दोस्तों उनके पास लाइसेंस नहीं था मारने का, क्योंकि उनको पता था अगर वो आउट होते तो कौन आता, रविंद्र जडेजा। दोस्तों यही कारण था कि klrahul खुल के खेल नहीं पाए। इसीलिए मैं बोलता हूँ दोस्तों कि लास्ट के बल्लेबाज को भी बैटिंग करनी आनी चाहिए थोड़ी बहुत, जितने कम से कम स्टार्ट कर लेते हैं। और दोस्तों यहीं पे नहीं, केवल उनके साथ जो भी बैट्समैन हो, जडेजा, suryakumaryadav, इनको भी पता होना चाहिए कि कैसे खेलना है। यही इनको सिखाना चाहिए था कि भाई तुम पांच बॉल खुद खेलो और छठी बॉल उनको स्ट्राइक दे दो, मतलब चार बॉल खुद खेलो और पांचवी बॉल में स्ट्राइक लो, ताकि उसके बाद एक बॉल वो खा ले चाहे कुछ भी करे, दूस-, दूसरी ओवर में तुम स्ट्राइक में आ जाओ। दोस्तों अगर मैं गलत बोल रहा हूँ मेरी बात को तुरंत बता देना। इंटेंट इतनी बड़ी चीज़ होती है। अगर दोस्तों जब klrahul और विराट कोहली बैटिंग कर रहे थे, ठीक है, तो उसमें अगर वो एक छक्का लगा देते बीच में तो अपने आप फील्ड खुल जाती। अब उसमें हुआ क्या, ट्रेविस हेड और मैक्सवेल बॉलिंग करा रहे थे विकेट टू विकेट, और klrahul और विराट कोहली क्या कर रहे थे, टुक। क्यों? क्योंकि सिंगल उन्होंने रोक दिए थे। इसी कारण ट्रेविस हेड के दो ओवर में चार रन आए। क्यों? क्योंकि वो सीधी सीधी बॉल कराते रहे, वो सीधे सीधे टुक करते रहे। अगर उनके सर के ऊपर से मारते तो पूरा का पूरा प्रेशर उन पर आया था। जब रोहित शर्मा बैटिंग कर रहे थे तो मैक्सवेल का मुंह देखने लायक था। <clears throat> वो तो रोहित शर्मा ने दोबारा से मारने की सोची, इस वजह से दोस्तों मैक्सवेल को जीत मिल गई, वरना रोहित शर्मा तो ऐसी तैसी कर देते सब बॉलरों की। भाई रोहित शर्मा भी तो उसी पिच में खेल रहे हैं। अब आप लोग बोलोगे कि क्या बोलते हैं उसको, रोहित शर्मा पावर प्ले का फ़ायदा उठा रहे थे, लेकिन भाई आपने रोहित शर्मा के छक्के भी देखे, पावर प्ले से कोई मतलब नहीं था, सर के खिलाड़ियों के ऊपर से जा रहे थे। इसको कहते हैं इंटेंट। और भारत के किसी बैट्समैन ने इंटेंट ही नहीं दिखाया रोहित शर्मा के बाद। और मेरी बात ये समझ में नहीं आती कि क्यों भारत की टीम को ऐसा लग रहा था कि 260-70 बहुत होते हैं वहाँ पे। भाई ऑस्ट्रेलिया ने मैच कितनी जल्दी ख़त्म कर दिया था, 10 ओवर रह गए थे, आराम से ऑस्ट्रेलिया तो 300 रन भी मार देती। पिच इतनी खतरनाक खतरनाक थी भी नहीं जितना इसको बना दिया, हवा बना दिया। भाई बॉल बैट में आ नहीं रही तो मार नहीं रहे और बोल रहे हो कि बैट बैट बॉल बैट में नहीं आ रही। किसी ने कोशिश तो करी क्या? कोशिश भी नहीं करी, कोई छक्का मारने के चक्कर में आउट ही नहीं हुआ। सब डिफेंस, विराट कोहली कैसे आउट हुए? इनसाइड। klrahul विकेट के पीछे, कोई छक्का मारने के चक्कर में आउट नहीं हुआ। अय्यर वो भी कीपर में आउट हो गए, छक्का मारने के चक्कर में कोई आउट नहीं हुआ। तो कैसे कह सकते हो कि बॉल नहीं आ रही बैट पे?
इसलिए दोस्तों मैं कहता हूँ कि इंटेंट सही होना चाहिए, हमेशा आक्रामक होना चाहिए, जिससे कि दूसरी की टीम वैसी पहले ही डर जाए, ताकि दोस्तों तुम्हारे पास मौका हो सिंगल लेने का। मैं यहाँ सिंगल लेने की बात कर रहा हूँ, आक्रामक खेल के सिंगल लेने की बात कर रहा हूँ। दूसरे बॉलर को इतना डरा दो कि दोस्तों वो सिंगल में खुश हो जाए। और दूसरा ये भी पता करो कि भाई वो पिच पढ़ने वाला कौन था जिसने ये पता नहीं लगा पाया कि अगर इसमें ड्यू आ गया तो पहले बैटिंग करना सही लगेगा या बॉलिंग। हम अपनी ही कंडीशन को पढ़ नहीं पाए और बाद में भी यही बोल रहे थे कि इसमें ड्यू नहीं आएगी, लेकिन दोस्तों आ ही गई। आखिर जिसका डर था वो ही हो गया। दोस्तों मुझे तो इस बात का भी डर है कहीं दोस्तों भारतीय फैंस लंबे समय तक रूठ ना जाएं, क्योंकि दोस्तों अक्सर ऐसा ही होता है, जब दिल को घाव लगता है किसी स्पोर्ट्स की वजह से, किसी क्रिकेट मैच की वजह से, तो वो दुख बहुत लंबे समय तक रहता है। दोस्तों आईपीएल लोग काफ़ी इसका रीज़न बता रहे हैं कि आईपीएल की वजह से ही ऐसा हुआ। खिलाड़ियों को सबसे ज़्यादा इंटरेस्ट आईपीएल में होता है क्योंकि उनको उसमें करोड़ों रुपए मिलते हैं और वर्ल्ड कप जीतने के बाद कुछ खास फ़र्क नहीं पड़ता। इसमें मेरे भाइयों सबकी अलग अलग राय हो सकती है। कई लोग ऐसे भी है जो कि आईपीएल को अच्छा मानते हैं और दोस्तों कई लोग ऐसे भी हैं जो बोलते हैं कि आईपीएल ही वो वजह है जिसकी वजह से भारत के क्रिकेट के खिलाड़ी इसमें इंटरेस्ट नहीं लगाते। लेकिन दोस्तों मेरा अपना ये मानना है कि ऐसा नहीं है कि आईपीएल की वजह से ही किसी को इंटरेस्ट नहीं है वर्ल्ड कप में। दोस्तों हम सब ने देखा कि कैसे खिलाड़ी फूट फूट कर रो रहे थे। इसका मतलब ये साफ दर्शाता है कि कोई एक्टिंग तो नहीं कर रहा था। दोस्तों दिल के इमोशन से रोहित शर्मा के, विराट के, सिराज के दोस्तों सामने आ गए। जब 2011 में हम वर्ल्ड कप जीते थे तो हमको पता है उसमें क्या इमोशंस थे। सारे खिलाड़ी रो रहे थे, सचिन को कंधे पे उठाए हुए थे। और दोस्तों उस समय हम सबकी आंखें कुछ देर के लिए नम तो हुई होगी। दोस्तों मैं दावे के साथ कह सकता हूँ, जो सच्चा क्रिकेट प्रेमी होगा ना दोस्तों, वो 2007 की जीत से और 2011 के वर्ल्ड कप की जीत से ज़रूर उसकी आंखें नम हुई होगी। दोस्तों मेरी बात गलत लगी हो तो कमेंट में ज़रूर बताना कि ऐसा कुछ नहीं हुआ। और दोस्तों जो 2023 की हार है ना, ये आने वाले कई सालों तक हमें परेशान करेगी, क्योंकि दोस्तों 2003 में भी ऐसी हुआ था और 2023 में भी ऐसी हो गया। अब दोस्तों अगर भारत को आगे जीतना है तो मन से डर हटाना होगा हारने का, और ख़ासकर ऑस्ट्रेलिया के सामने। जैसे तुमने 10 मैच खेले, ऐसे अगर हम 11 मैच खेलते तो कोई माइकल लाल टीम नहीं थी जो हमको हरा पाए। और वाकई में 2023 में हमारी टीम से बेहतर कोई टीम नहीं थी। ये बात मैं हवा में नहीं बोल रहा हूँ, आप चाहे तो स्टैटिक्स चेक कर लेना, किसने सबसे ज़्यादा रन मारे, विराट कोहली ने, किसने सबसे ज़्यादा बॉलिंग अच्छी करी, mohammadshami ने। लेकिन दोस्तों फिर भी हम हार गए डर के कारण। बात सही लगे तो चैनल को सब्सक्राइब कर देना और कमेंट कर देना। जय हिंद, वंदे मातरम। जीतेगा तो भारत ही क्या अगला वर्ल्ड कप।